उपदेशों का पवित्रदान धम्म उपदेश के प्रती चिंतन मनन आशार से अश्विन पूर्णेमा तक धम्म के विचार लोगों तक पहुचाने वाली सदियों से चली आ रही परंपरा वर्शावास आकवातो अरहतो भगवदू अरहतो सम्मा संबुद्धस्य नमट्थस्य भगवदू अरहतो सम्मासं बुद्धस नमोतस भगवतो अरहतो सम्मासं बुद्धस बुद्धं सरणं गच्छामी सांघं सरणं गच्छामी सांघं सरणं गच्छामी महा कारुनिक दुनिया के स्रेश्टतम तथागत बुद्धं भारतिय सविधान के शिल्पकार एवं बुद्धायन धमाग्रंथा के निर्माति महमानव बाबासाब अम्मेटकर चक्रवती सम्राट अशुक सभी महमानव को मैं अभिवादन करता हूं उसी प्रकार यूश्यन बुद्धा देखने वाले सभी सभी को मेरे तरफ से नमो गुद्धायन सभी का अभिनंदन करते हुए मैं अपनी धम्मदेशना को शुरुवात करता हूं उसके पहले आप सबको मेरे और से और यूश्यन बुद्धा चानल के और से सभी उनके सदशक के और से वर्षावास की शुभकामना है मैं इस समय वर्षावास के समंद में आपके सामने कुछ बाते रखना चाहता हूं वर्षावास यह ऐसी सूपरमपरा है कि जो महाकारूनिक तथागत बुद्ध ने जिसकी शुरुवात की थी और आज इतने सालू के बाद में भी यह परमपरा आज भी शुरू है यह ऐसी महान परमपरा लुए अ वर्षावास की परमपरा आज जितने भी बहुत दराश्ट है जितने भी बहुत द्विक्षू है हर विक्षू हर देश में हर राज्य में इस वर्शावास की परमपरा का पालन करता है और जो बिक्षु है वो वर्शावास तीन मेने वर्शावास करता है और उस समय तथागत बुद्ध के विचारू का प्रसार प्रसार करता है वर्शावास उस समय तथागत बुद्ध के समय आशार पुर्णियमा से शुरू किया था उनका जो पहला प्रबोदन हुआ था आशार पुर्णियमा को उसको धम्म चक्क पवर्णतन सुत्त पालिवाशा में कहते हैं और आशार पुर्णियमा को धम्म चक्क पवर्णतन दिन कहते हैं यह वर्षवास इसलिए शुरुवात किया गया था कि वर्षवास के समय साधारन वर्षवास जब वर्षव रुतु शुरू होता है उस समय वर्षवास किया जाता है वर्षवास रुतु में बारिश रहती है नदियों को पानी आता है नाले भी बैने लगते है जंगल भी हरे भरे होते है किसानों की खेती भी हरी भरी लैलाती रहती है किसान भी अपने खेती में काम में मगन रहते है और उस समय प्रवास का कोई साधन नहीं था, तबी भिक्कु संगा और तथागत बुद्ध भी पैदल प्रवास करते थे और पैदल प्रवास करने के वज़े से उनको जंगल के कारण, जंगल में जो हिस्त्र प्राने रहते थे उनसे या फिर बाकी गयर जो गुनेगारी करने वाले लोग थे उनसे कुछ अगटीद घटना घटने का कारण बन जाता था, उनसे नुक्सान होने की येती नुक्सान हो सकता है इसलिए तथागद बुद्ध ने वर्षा के समय तीन मेना आशारपुर्निमा से अश्विन पुर्निमा तक सात्यत से एकी विहार में एकी जगा रुखने के लिए तथागद बुद्ध ने कहा था उस समय विक्कु संग जब पैदल चलता था तो उनके साथ काफी विक्कु रहते थे हजार पास्व जब वो खेती से चले जाते थे तो खेती का किसान का उससे नुक्सान भी हो जाता था यह सब पूरा देख करके तथागद बुद्ध ने यह योजना बनाए वर्षावास की वर्षावास में कुछ ऐसी मुसीबत आई कि जिस कारण भी कोग अपना जान गवाना पड़ा ऐसे कई घटनाएं घटी इसलिए तथागद बुद्ध ने वर्षावास का एक कारेकम वर्षावास की शुरुवात की वर्षावास में जो सेकी परापरिवार होते हैं सेकी परिवार का मतलब बुद्ध धम सिखने के लिए जो तैर सिखना चाहते थे अईसे सेकी परिवार भिक्कु संग वर्षावास में जिस जगाट रुकता था वहां उनकी पूरी व्यवस्ता ये लोग करते थे वर्षावास में विक्कु संग एक जगा रहता था और जो श्रेष्ट विक्षु है वो दुसरे विक्षु को प्रशिक्षन देता था और भी नई सिखाता था ति जो तीन महिने का जो कालावदी है ये बहुत महत्वपुर्णवत धम्म के लिए होता था कि जिस तीन महिने में हर विक्षु अपना ग्यान अपग्रेट करता था ग्यान में बढ़ोत्री करता था नहीं नहीं बाते सीख लेता था और विने का पालन भी वो सीख लेता था इसका मतलब यह है कि वर्षावास ये ट्रेनिंग पिरेड आप धम्मा ये ट्रेनिंग पिरेड था प्रशिक्षन का कालावदी था धम्म का और भिक्कु के लिए ये कालावदी बहुत मात्वपुन्न था लेकिन जीजगा वर्षावास में विक्कु को प्रशिक्षन दिया जाता था उनको विने सिखाये जाते थे वहाँ पर कुछ उपासक और उपासिका भी धम्म ग्यान ग्रहन करने के लिए आ जाते थे उसी प्रकार उस भिक्कु संग और उपासक वर्षावास में इकटा एक जगा करके धम्म का ग्यान ग्रहन करते थे ये बहुत अद्बुद घटना थी मात्वापुर्ण घटना थी वर्षावास में और इसी को लेकर के एक जगा बैट करके हम धम्म को पढ़ा सकते हैं लोग उसका ग्यान ग्रहन कर सकते ये बात को लेकर के विश्व विद्यालाई के बात सामने आई और उसी के कारण विश्व विद्यालाई के भी सुर्वात हो गई है इसलिए वर्षावास ये मातो पुर्णा है आज भी वर्षावास होता है अभी वियार उपलब्द है वियार में वर्षावास होता है उस समय उपासक ज्यादा तरपे अभी इस समय में भिक्गु हर एक वियार में अलग अलग वियार में विक्गु चली जाते है और वहां विक्कु के मारपत वर्षावास होता है तीन मेने विक्कु उसी विहार में रहते है और धम्मदेशना देते है तो उसमें उपासक और उपासिकाय भी वर्षावास में सम्मलित होते हैं वर्षावास के भागिदारी बन जाते है तो इस समय मैं यह बताना चाहता हूँ, आप लोग अवश्य उसको समझे कि वर्षावास के समय उपासक उपास सिका इन्होंने क्या करना चाहिए? वर्षावास के समय तीन मैंने इन्होंने क्या करना चाहिए? किस तरह से इनका आचरन होना चाहिए? यह महतोपुर्णबाद है। जिस तरह से रमजान मैने में लोग एक अलग तरीके का जीवन जीते हैं, एक पाक जीवन जीते हैं, पवित्र जीवन जीते हैं। उसी प्रकार स्रावन मास या हलेक धर्म के जो लोग होते हैं, अपने अपने धर्म के नुसार उस दिन पवित्रता का पालन करते हैं। उसको पवित्र दिन, पवित्र मैना, पवित्र समय कहा जाता है। उसी प्रकार वर्षावास ये मानव जाती के लिए, मानव समाज के लिए पवित्र माना जाता है। ये तिन मैने का कालावदी, इसमें जो भी उसमें वर्षावास को मानने वाले लोग हैं। वो अपना पवित्र जीवन व्यत्तित करने की पूरी तरह से कोशिश क्याते हैं। इसलिए मैं यह कहना चाहता हूँ कि उपासक और उपासिका जो वर्षावास में सहबागी होते हैं। उन्होंने अपना आचरन किस प्रकार करना चाहिए इस बारे में मैं आपके सामने कुछ बाते रखना चाहता हूँ। जैसे वर्षावास में बोद्द परंपरा के नुसार हमें प्रात्तक काल में जल्दी उठना है। चार बज़े से लेकर लोग शुरुवात करते हैं। कोई चार बज़े उठता है कोई पाच बज़े उठता है। लेकिन वर्षावास के समय जो भी वर्षावास ग्रहन करना चाहते हैं, वर्षावास के समय कुछ अच्छे विचारों को पालन करना चाहते हैं। उनके लिए आवश्यक है कि वो प्रातक काल में जागे। क्योंकि जो सबेर का जो प्रातक काल का जो वातारुन होता है। भूती अल्लाद दाय का वातारुन होता है। पक्षियों की आवाज जैसे वो गाना के बोड़ रही है। सुरज का प्रकाश जो धिरे धिरे बढ़ रहा है। ऐसा एक मंगल दायक वातारुन होता है जब दिन की शुरुवात होती है। हर दिन हमारे लिए शुरुषिया लेके आता है। उस दिन का हम स्वागत करें और उस दिन को सबेरे उठकर के हम प्रतक काल से वर्षावास में हम उसका पालन करने की कोशिश करें। तो सबसे पहला जो है कि वर्षावास में प्रतक काल उठना चाहिए। जो भी वर्षावास में कुछ पालन करना चाहिए। जैसे कुछ उपोसत का पालन करते हैं। कुछ लोग वर्षावास में तीन मैने भी वर्षावास का पालन करते हैं। उसी लिए उन्होंने प्रातक काल में सबेरे उठना चाहिए, उठने के बाद एक घर का मंगलवाता औरन हो, घर की एक स्वच्चता साप सपाई सुद्रा घर होना चाहिए, घर में भी ऐसा लगना चाहिए, घर भी उस समय कि घर में एक आनन्द निर्मान हो, आनन्द जैसा लगे, इस तरह से वर्षावास के समय हमें घर की भी साप सपाई करना है, हमार लिए सबसे बड़ा एक समय है, ये घटना है हमारे बुद्द दमग्याद, अईशी घटना है कि जो सिर्प तीन मेने हमें उस घटना को अच्छी तरसे लेना है, उस घटना में हमे अच्छी तरसे अपने कार्य को पूरा करना है, इसलिए घर भी साप सुद्रा हो, बहुती अच्छे तरसे घर हो, घर का वातावरण भी अच्छा हो, वर्षावास के समय, घर का वातावरण, घर के लोगों का आचरन, ये अच्छा हो, घर में कोई कला न हो घर में व्रदे की शुद्धता हो हर कोई एक शुद्धा नतकरन से शुद्धा मन से एक मिक से विवार करे इस तरह घर का विवातारण भी मनुष्य का एक मेक के प्रति जो विवार है वो भी ठीक होना चाहिए अच्छा वातारण निर्मान हमें करने की कुशिश करना चाहिए उसी प्रकार जो हमारे महापुर्शों की प्रतिमा होती है मुर्टी होती है वर्षावास के पहले हम मुर्टी को साप सपाई करें हमारे प्रतिमा जो होती है प्रतिमा को अच्छा साप सपाई करके हम उसको एकदम दिवाल पे टांगे हुए न देखते उसको न टांगते हुए उसको एक जगा ऐसी जगा रखे उसके स्थापना करे मुड़तिय और अपने महापुर्श्य की प्रतिमा ताकि हम सबेरे परिवार के साथ घर के सभी सदश्य परिवार के सब मिलकर उन महापुर्शों को नमन कर सके महापुर्शों को मेंदबत्ति अगरबत्ति जला सके और महापुर्शों को अपने दिल में समा सके जैसे के हम सबेरे एकदम सुभे तैयार हो करके जब महापुर्शों की प्रतिमा के सामने हम बैठते हैं और जब प्रतिमा को देखते हैं तो ऐसे बान प्रतिमा जो उनके जो चेहरे होते हैं उनके जो रूप होता है वो इतना आनंद देता है कि उनकी प्रतिमा पूरी तरसे हमारे आख से लेकर हमारे चित्त तक चले जाती है, सवेद्णा पैदा करती है यही तो काम है, यही तो करना है, हम हमारे महापुर्शों को अंदर सद्धा के आदार पर नहीं देखना है महापुरुष हम पुजा करके कुछ नहीं देंगे हमको लेकिन जब महापुरुषों को हम देखते हैं उनके उनको चेहरे को देखते हैं उनके चेहरे पर जो भी एक ऐसी तेज हमें दिखाए देता है वो तेज उनके चेहरे पर उनके कार्यका होता है उनको देख करके उनके विचाधारा का या उनके कार्य का हमें एक इफेक्ट नजराता है परिनाम नजराता है और हमारे मन पर उसका परिनाम होता है उनकी विचा धारा कि हमें याद आती हैं, जब उनके तरह हम देखेंगे नहीं, उनको दिवाल पर वैसे टांग के रख देते हैं, प्भे एकादी बार घर में कार्य कम रहा, तभी उसको उतारते हैं, साप करते और रख देते तब ही एक आदिवार अगर बत्ति में बत्ति लगाते हैं उससे महापुर्षों की विचारों की हमें याद नहीं आती है महापुर्श हमें याद नहीं आते हैं तो हम चाहते कम से कम हम चाहते कि वर्षावास के समय हमारे तीन महिने तो भी हमारे महापुर्शों की हमें याद आना चाहिए उनके विचारों को हम स्मरण करना चाहिए उनके यादगार विचारों को हम जाने और उन विचारों पर उनके मार्क पर हम चलने की कोशिश करें इसलिए हमारे सब्वेरे सुबह प्रातक काल में हमारे महापुर्शों का स्मरन करना जरूरी होता है आवश्यक होता है तो ये बाते हम वर्शावास में अवश्यक करें साल बर तो मैं बता ने सकता आपको लेकिन कम से कम मेरी आप से सुचना है कि कम से कम तीन मेने तो भी आपके घर में एक धम्मका वातारण बना रहे हैं आपके घर में धम्मका एक चेतना निर्मान हो इसलिए तीन मेने आपको महापुरुषों को नमन करना उनको उनका स्मरन करना यह आवशक बनता है आवशक होता है जैसे महापुरुष को हम मेनबत्ति लगाते हैं तो हमारे महापुरुष मेनबत्ति लगाने से खुश नहीं होते हैं यह हमारे महापुर्शों को मेनबत्ती लगाने से खुश नहीं करना है हमको, प्रसन नहीं करना है हमको, मेनबत्ती तो एक सिंबॉल एक नमुना है, जिस तरह से मेनबत्ती स्वेम जलकर अंधेरे को दूर करते है और प्रकाश देती है, उजाला देती है, उसी प्रकार हमारा जीवन भी होना चाहिए हम अपने जीवन में एक मिनबत्ती के समान लोगों का अज्ञान दूर करने के लिए लोगों को प्रकाश मान करने के लिए हम प्रयास करें यह इस तोसीख हमें मिनबत्ती से लेना है मेंबत्ति प्रसन्द करने की लिए चलाना नहीं तो मेंबत्ति का आदर्श हमें अपने मन में लेना है हम पुश पर चड़ाते हैं फुश पर इसलिए चड़ाते हैं कि पुश पर जो है वो दुसरे दिन मुर्जा जाता है लेकिन जब तक वो ताजा रहता है अच्छा रहता है तब वो सुगन देता है और घर की शुबा बढ़ाता है इसलिए आदमी का शरीर है ये धीरे धीरे बुड़ापे के तरब जा रहा है धीरे धीरे ये मुर्जाने वाला है लेकिन जब तक शरीर है तब तक हम कुछ न कुछ दौरों के लिए दुसरों के लिए कुछ न कुछ कर सकते है और करने का सास रखते है ये तो सीख हमें पुछपशे लेना है अगर बत्ती जलाते हैं अगर बत्ती भी एक सिम्बाल है जिस तरह अगर बत्ती स्वयम जलकर राक होती है लेकिन वो जब तक इसकी राक नहीं होती तब तक वो सुगन्द फैलाती है अपने जीवन का सुगन्द फैलाती है उसी तरह हम भी अपने जीवन में अपने शीलो का सुगन्द चारो तरफ फैलाए ताकि लोग जाने और आपका अनुकरन करें जिस घर में शीलो की सुगन्द होती है उस घर का वातारण आनंद दाई बनता है इसलिए प्रातक काल में सब परिवार के लोग इकटा करके जैसा भी समय बनता है जैसा भी समय आपको सुटेबल होगा उस समय सब आ करके इकटा करके आप अपने महापुर्शो को नमन करें महापुर्शो को वंदन करें और उनसे कुछ सीखें आप करेंगे आपके घर में समस्कार निर्मान होगा पैदा होगा समस्कार तयार होगा आप जिस तर से जुक कर महापुर्शो को नमन करते हैं उसे देखकर आपके घर के छोटे छोटे बच्चे भी नमन करना शुरू कर देंगे और आपके घर में एक अच्छे संसकार निर्मान होगे जो की एक पिड़ी दुसरे पिड़ी को संसकार देती है तो हमें भी अपने अगली पिड़ी को ये संसकार देना आवश्यक है तो इसलिए आप वर्शावास में इस तरह सा कारे करेंगे ऐसे मैं आपसे अपेक्षा रखता हूँ और इसी विश्यको मैं आगे ले जाओंगा तब तक मैं अपना संबोधन यहां एक समाप्त करता हूँ नमो बुद्धाय जय भी उपदेशों का पवित्रदान धम उपदेश के प्रती चिंतन मनन आशार से अश्विन पूर्णे मा तक धम्म के विचार लोगों तक पहुचाने वाली सदियों से चली आ रही परंपरा वर्शावास